सोमू विशनपुर गांव में अपने परिवार के साथ रहता था। परिवार में पत्नी शांति, दो बच्चे छोटू और पिंकी के अलावा उसकी बूढ़ी मां बिमला भी थी। पूरे परिवार के खर्च का भार सोमू पर ही था। सोमू रंगाई पुताई का काम करता था। पहले तो इस काम में अच्छी कमाई थी, लेकिन अब गांव में भी शहरों की तरह दीवारों पर वॉलपेपर और टाइलें लगाने का चलन हो गया था, जिसका सीधा असर सोमू की कमाई पर पड़ रहा था। परिवार के लिए खाना, बच्चों की पढ़ाई और बूढ़ी मां की दवाइयों का खर्च उस पर बहुत भारी पड़ रहा था। फिर एक दिन,
अरे सोमू भैया, क्या बात है, इस बार मंदिर की पुताई शुरू नहीं की अब तक है? दिवाली आने वाली है भाई, इस बार इरादा नहीं है क्या? नहीं भाई, मंदिर को तो सजाना ही है हर बार की तरह, बस इस बार थोड़ा सा हाथ तंग है यार, तो इसलिए देर हो गई है। जैसे ही कोई जुगाड़ बनता है तुरंत मंदिर में काम शुरू कर दूंगा। अगर इस बार मुश्किल है तो रहने दो भाई, है कोई कुछ नहीं कहेगा भाई। नहीं भाई, कोई कुछ कहे ना कहे, हर दिवाली मंदिर का रंग रोगन मैं करता आया हूं। मां लक्ष्मी की कृपा रही तो इस बार भी करूंगा, जरूर करूंगा।
इतना कहकर सोमू बुझे मन से अपने घर की तरफ चल दिया। वो हर साल दिवाली के मौके पर गांव के मंदिर में रंगाई पुताई का काम करता था। इस काम के लिए उसने कभी पैसे नहीं लिए। वो अपनी श्रद्धा से ये काम करता था, लेकिन इस बार काम की कमी के चलते उसके पास पैसे नहीं थे। सोमू जैसे ही घर पहुंचा तो उसने देखा कि दोनों बच्चे आपस में लड़ रहे थे। छोटू, मैं तुझे बहुत मारूंगी अगर तूने मेरी फुलझड़ियां ली तो।
बाबा मुझे फुलझड़ियां अलग से लाके देंगे, वो भी तुझसे अच्छी, और मैं तुझे उसमें से एक भी नहीं दूंगा।
नहीं, मेरी फुलझड़ियां तेरी वाली से अच्छी होंगी, देख लेना तू।
अरे पिंकी, तू बड़ी है ना, क्यों अपने भाई को रुला रही है?
बाबा देखो ना, ये कह रही है कि इसकी फुलझड़ियां मुझसे अच्छी होंगी।
अरे पर तुम दोनों के पास फुलझड़ियां आई कहां से?
हमारे पास नहीं है बाबा, वो तो आप हमें लाकर दोगे ना दिवाली पर।
हाँ हाँ, जब दिवाली आएगी तब देखेंगे, है ना? अभी से क्यों आसमान सिर पर उठा रखा है तुम दोनों ने? चलो जाकर पढ़ाई करो, वरना स्कूल में मैडम से डांट पड़ेगी।
नहीं पड़ेगी बाबा, हमें तो स्कूल जाना ही नहीं है।
स्कूल नहीं जाना? लेकिन क्यों?
बाबा, वो मैडम ने बोला है कि जब तक हमारी स्कूल की फीस नहीं जमा हो जाती तब तक स्कूल नहीं आना है।
पिंकी और छोटू वहां से चले गए, लेकिन सोमू को एक नई चिंता में छोड़ गए। पैसों की कमी की वजह से बच्चों का स्कूल छूट रहा था। सोमू इस सब के बारे में सोच ही रहा था कि तभी उसकी बूढ़ी मां कमरे से बाहर आई और कराहते हुए उससे बोली, अरे सोमू, आ गया बेटा, मैं तेरा ही इंतजार कर रही थी बेटा। ये घुटनों में मालिश का तेल खत्म हो गया है, ले आना तो बाजार से। बहुत दर्द है, मुए घुटने बिल्कुल साथ नहीं दे रहे।
ठीक है माँ, ले आऊंगा।
तभी सोमू की पत्नी शांति वहां आती है और सोमू से कहती है, आ गए आप, चलिए खाना लगा देती हूँ। सोमू हाथ पैर धोकर खाना खाने बैठता है कि तभी शांति उससे पूछती है, क्या हुआ जी, आज भी बात नहीं बनी क्या?
नहीं शांति, दिवाली का मौका है, फिर भी कहीं काम नहीं मिल रहा। पता नहीं क्यों लक्ष्मी माता नाराज हो गई हैं। अच्छा सुनो, ये बच्चे कब से स्कूल नहीं जा रहे हैं?
पिछले हफ्ते से बच्चों की फीस जमा करनी होगी पहले, तभी बच्चे स्कूल जा पाएंगे।
उफ, क्या करूं अब मैं?
आप परेशान मत होइए, माँ लक्ष्मी की कृपा होगी तो सब ठीक हो जाएगा। शांति की बात सुनकर सोमू को कुछ हिम्मत मिलती है। अगले दिन वो फिर से काम की तलाश में घर से निकलता है। वो कई लोगों से बात करता है लेकिन कहीं बात नहीं बनती। वो थक हार कर एक जगह बैठ जाता है और हाथ जोड़कर कहता है,
हे माँ, मुझसे ऐसा कौन सा पाप हो गया है जो आप मुझसे रूठ गई हैं? माँ, मैं आपका भक्त हूं। अगर मेरी भक्ति में कोई कमी रह गई है तो मुझे क्षमा कर दीजिए, लेकिन मुझसे इस तरह रुष्ट मत होइए माँ।
सोमू की आंखों में आंसू थे। तभी पीछे से उसे कोई आवाज देता है।
सोमू, अरे ओ सोमू, ये तू ही है ना? अरे सेठ जी, आपने मुझे बुलाया क्या? हाँ हाँ, यहाँ और किसका नाम है सोमू? कब से ढूंढ रहा हूं तुझे। तेरे घर भी भेजा अपने आदमियों को, पर तू घर पर मिला ही नहीं। चल जल्दी चल, काम है तुझसे। दिवाली से पहले पूरी हवेली का रंग बदलना है। क्या आप सच कह रहे हैं सेठ जी? हाँ तो देख सोमू, 3 साल पहले काम करवाया था तुझसे, सबको पसंद आया, इसीलिए सोचा फिर से तुझसे ही करवाऊं। पर अगर तू नहीं कर सकता तो अभी बता दे। मुझे दिवाली से पहले सारा का सारा काम खत्म करवाना है। सेठ जी, मैं करूंगा ना, बहुत अच्छा काम करूंगा और बिल्कुल समय पर करूंगा।
ठीक है, तो फिर चल, जल्दी बैठ गाड़ी में, चलकर काम समझ ले सारा।
गांव का अमीर सेठ काशीलाल सोमू के लिए उसकी सारी परेशानियों का हल बनकर आया था। वो सोमू को अपने साथ अपनी हवेली में लेकर गया। हवेली बहुत बड़ी थी और उसकी रंगाई के काम से सोमू की खूब अच्छी कमाई हो सकती थी। सेठ से एडवांस में मिले पैसों से सोमू ने तुरंत सारा सामान खरीदा और हवेली की पुताई का काम शुरू कर दिया। सेठ वैसे तो भला आदमी था, लेकिन पूजा पाठ में बिल्कुल विश्वास नहीं रखता था। उसकी पत्नी जब भी उसे साथ में पूजा करने को कहती, वो या तो सीधे सीधे मना कर देता था या फिर कोई बहाना बनाकर इधर उधर हो जाता था। ऐसे ही एक दिन, अरे सोमू, तूने सेठ जी को कहीं देखा क्या? अभी तो सुनी थी मैंने उनकी आवाज।
हाँ, बस अभी अभी बाहर को चले गए सेठ जी, कुछ काम याद आ गया था शायद उनको।
अच्छा, ये भी ना, मैंने कहा था पूजा में मेरे साथ बैठने के लिए, बस अभी ही जाना था इन्हें। सुन, सेठ जी आए तो भेजना मेरे पास।
जी जी।
सेठ की पत्नी मालिनी घर के अंदर चली जाती है। तभी दीवार की आड़ में छिपा सेठ बाहर आता है और सोमू से कहता है।
भला हो तेरा सोमू, आज बचा लिया तूने। सेठ जी, पर ऐसा करते क्यों हो आप? मालकिन के साथ पूजा में क्यों नहीं बैठते? अरे मुझे ये सब पसंद नहीं। तुझे पता है, तेरी मालकिन एक बार पूजा में बिठा ले तो मुझे घंटों तक उठने नहीं देती भाई। कितने काम है मेरी जान को, वो सब करूं या बस पूजा में ही बैठा रहूं?
सोमू समझ गया था कि सेठ को समझाने का कोई फायदा नहीं। वो चुपचाप अपना काम करने लगता है। सोमू ने हवेली के साथ मंदिर की रंगाई का काम भी शुरू कर दिया था। वो दिन भर सेठ के घर काम करता था और शाम होते ही मंदिर के काम में लग जाता था। इसी तरह दिन रात काम करके वो बहुत थक जाता था। ये देखकर एक दिन उसकी पत्नी शांति ने उससे कहा, आपको इतना काम करने की क्या जरूरत है? इस बार मंदिर का काम रहने देते। बड़े नसीब से हवेली का काम मिला है, उसे ही अच्छे से कर लो ना।
नहीं शांति, हर साल दिवाली से पहले मैं मंदिर की रंगाई करता आया हूं। इस बार मेरे पास पैसे नहीं थे, इस वजह से देर हो गई। लेकिन फिर भी मुझे कैसे भी दिवाली से पहले सारा काम खत्म करना है, हवेली का भी और मंदिर का भी।
लेकिन इस सब में आप अपने घर को तो भूल ही गए हो। बच्चे इसी इंतजार में हैं कि कब आप उन्हें दिवाली के लिए पटाखे और नए कपड़े दिलाने ले जाओगे। माँ जी के घुटनों का तेल भी नहीं आया और दिवाली पर लक्ष्मी पूजन के लिए भी तो सामान चाहिए ना।
अरे हाँ शांति, ये सब तो मैं भूल ही गया था। तुम चिंता मत करो, मुझे जैसे ही सेठ जी से पैसे मिलेंगे मैं तुम्हें दे दूंगा। ऐसा करना, तुम बाजार जाकर सारा सामान खरीद लाना, मैं तो नहीं जा पाऊंगा इस बार।
शांति को भरोसा दिलाकर सोमू हवेली के लिए घर से निकल जाता है। हवेली पहुंचकर उसने देखा कि सेठ एक पुराने कमरे का सारा सामान बाहर निकलवा रहा था।
उस सामान में सोमू को एक बहुत पुरानी माता लक्ष्मी की फोटो दिखाई देती है। उस फोटो पर पुराने जमाने का बहुत मोटा फ्रेम चढ़ा हुआ था। सोमू उस फोटो को लेकर सेठ के पास जाता है और कहता है,
सेठ जी ये तस्वीर। अरे ये, अरे बहुत पुरानी है ये फोटो। मेरी दादी इस फोटो की पूजा किया करती थी, कब से इस गोदाम में पड़ी हुई थी। ऐसा कर, इसे ले जाकर कबाड़ी वाले को दे दे जा। अरे सेठ जी, कैसी बातें कर रहे हैं आप? ये माता लक्ष्मी की फोटो है। अगर आप कहें तो क्या मैं इसे ले जाऊं? अपने मंदिर में रख लूंगा। हाँ ले जा ले जा जा।
पूरा दिन काम करने के बाद सोमू खुशी खुशी उस फोटो को अपने घर ले जाता है। वो उस फोटो को अच्छे से साफ करने के लिए जैसे ही उसका फ्रेम खोलता है तो उसमें से कुछ हीरे निकलते हैं। ये देखकर सोमू चौंक जाता है। वो तुरंत शांति को इस बारे में बताता है तो शांति उससे कहती है, अरे वाह, माता लक्ष्मी की कृपा हुई है हम पर, तभी तो ये हीरे आपको मिल गए। जय माँ लक्ष्मी, अब सब अच्छा हो जाएगा जी।
नहीं शांति, भले ही ये हीरे मुझे मिले हैं, लेकिन ये मेरे नहीं हैं, ये सेठ जी के हैं, क्योंकि ये फोटो भी तो उन्हीं की है।
शांति सोमू को रोकने की कोशिश करती है, लेकिन सोमू तुरंत सेठ के पास जाता है और उसे हीरों के बारे में बताता है। सेठ और उसकी पत्नी हीरो के बारे में जानकर हैरान रह जाते हैं। फिर कुछ देर सोचकर सेठ सोमू से कहता है,
सोमू, आज तक मैंने कभी मन से पूजा पाठ नहीं किया, लेकिन आज ये सब देखकर मुझे एहसास हो गया है कि सच्ची श्रद्धा हो तो भगवान मदद जरूर करते हैं। ये हीरे तुम्हें मिले हैं और तुम्हारे ही हैं। ये अगर मेरे होते तो इतने सालों से ये फोटो मेरे घर में ही तो थी, मुझे मिल जाते। सच तो ये है कि ये हीरे माता लक्ष्मी की कृपा हैं जो तुम पर बरसी है।
सेठ वो हीरे सोमू को वापस दे देता है। सोमू अब गरीब नहीं था, लेकिन फिर भी उसने अपना काम नहीं छोड़ा। उसने मंदिर और हवेली की रंगाई का काम सही वक्त पर पूरा किया और फिर उन हीरों को बेचकर अपने परिवार के साथ दिवाली का त्योहार पूरे धूमधाम से मनाया। उसने पूरी श्रद्धा से दिवाली की रात लक्ष्मी पूजन किया। इसके बाद उसने उन हीरों की मदद से अपना काम भी आगे बढ़ाया। शहर जाकर उसने रंगाई पुताई की नई तकनीक सीखी और माता लक्ष्मी की कृपा से खूब अच्छी कमाई करने लगा।